रिक्वेत पंचमंडल सुक्त 41 से सुक्त 50 नमश्कार मेरी इन ओडियो बुक्स को सराहने के लिए धन्यवाद अगर आप अपना योगदान देना चाहते हूं और आपका सामर्थ हो तो स्क्रीन पर दिये गए QR कोड के और जॉइन बटन के द्वारा आप यह कारे कर सकते हैं सुक्त 41 देवता विश्वदेव हे मित्र एवं वरुन मेरे अतिरिक तक कौन यजवान तुम्हारा यग्य करने की इच्छा कर सकता है तुम स्वर्ग विशाल धर्ती एवं आकाश में रहे कर हमारी रक्षा करते हो यग्य करने वाले मुझे जमान को तुम पशू एवं अन्य दो तथा उनकी रक्षा करो हे मित्र, वरुन, अर्यमा, आयू, इंद्र, रिभूं एवं मरुतों तुम सब हमारे शोभन एवं पाप्रहित स्तोत्रों तथा नमस्कारों को स्विकार करो दयालू रुद्र के साथ प्रसन्न हो कर तुम हमारी सेवा करो हे अभिलाशों का तवन करने वाले अश्वनी कुमारों हम तुमें इस कारण पुकारते हैं कि अपना रत वायू के समान वेग से चलाओ हे रित्वजों तुम द्योदिशाली एवं प्राण हरन करने वाले रुद्र के लिए सुन्दर स्तोत्र एवं हव्व अन्तयार करो यग्य को स्विकार करने वाले मिधावियों दोरा बुलाए गए तीन स्थानों में उत्पन होकर भी सूरी के समान प्रसंता देने वाले एवं विश्व रक्षक वायू अगनी एवं पुशादेव हमारे यग्य में आशुगामी अश्व के समान शीग्रावें हे मरुतों तुम हमें अश्वयुक्त संपती प्रदान करो स्तोता जन धन पाने एवं उसकी रक्षा के निमत तुम्हारे स्तुती करते हैं उश्विच के पुत्र कक्षिवान राजा के होता अत्री तेज चलने वाले घोड़े पाकर सुखी हो तुम्हारे दियोए वे घोड़े वेखवान हो हे रित्वजों तुम तेजस्वी विशेश रूप से कामपूरक एवं स्तुती योग्य वायुदेव को यग्य में जाने के लिए आर्चनी स्तुतियों द्वारा विशेश प्रकार से रत पर बैठाओ कति शालिनी यग्य का स्पर्ष करने वाली रूपवती एवं प्रशंसा योग्य देव पतनिया हमारे यग्य में आवे हे महती उशा एवं रात्री हम वद्णना की यूगे अन्य देवों के साथ साथ तुम्हारे लिए सुख कर एवं ग्यान कराने वाले मंत्रूं दौरा हववे देते हैं तुम यजमान के सभी कर्मों को जान कर यगे में आओ हम अनेक भाक्तों के पोशक वो यग्य के नेता आप देवों की स्तुति धन पाने के लिए हव्य देकर करते हैं हम वास्तुपती तुष्टा धन दात्री वो अन्य देवों के साथ रहने वाले घिशना वनस्पतियों एवं और शद्यों की स्तुति करते हैं दे में एक जो वीरों के समान संसार को निवास्थान देने वाले शोभन गतियोग्त, स्थुतियोग्य सब के प्राप्त करने योग्य, यक्यके पात्र इवं सदा मानवों का हित करने वाले हैं, हमारे लिए विस्त्रित दान के अनुकूल बने हम अन्तरिक्ष में स्थित इवं वर्षा करने बाले, बादल के गरगरूप इवं जल के रक्षक, विद्युत रूप, अगनी के स्थुति, पाप्रहित इवं शोभन, स्तोत्रूं द्वारा करते हैं तीन स्थानों में व्याप्त वे अगनी मेरे गमन के साथ अपनी लप्णों से मुझ पर प्रोध नहीं करते, अपितु प्रज्जुलित होकर जंगलों को जलाते हैं हम अत्री घोतर वाले रिशी महान रुद्र की स्थुति किस प्रकार करें हम सर्वग्य भग से धन बाने के लिए कौन सी स्थुति बोलें वे परवत हमारी रक्षा करें जिनके केश, जल, और शधियां घी, बन और रिक्ष हैं बलके स्वामी, आकाश्चारी, अतिशय, तरण वाले, गतिशील एवं चारों और जाने वाले वायू हमारी स्थुतियां सुने नगरों के समान शुभ्र एवं विशाल परवत के चारों और वाली जलधारा हमारी स्थुतियां सुने हे महान मरुतों, तुम हमारे सुतियों को शीक्र जानो हे दर्शनिये हम सुन्दर हव्वे लेकर तुमारी स्तुति करते हैं मरुत्गन हमारे सामने भले बन कर आवे एवं हमारे प्रतिक शोब रखने वाले मरंधर्मा शत्रु को अपने आयुधों से मारे हम दिव्वे जन एवं प्रित्वी संबंधी जल पाने के लिए सुन्दर यग के वाले मरुतों को आहुती देते हैं हमारी स्तुतियां अर्थ प्रकाशत करती हुई आनंद पूर्वक बढ़ें एवं मरुतों द्वारा पोशत नदियां जल से पूर्ण हो हम सदा सरवदा उस भूमी की सुति करते हैं जो शक्ती शालेणी अपनी रक्षा शक्ती द्वारा हमारे उपद्रप निवारन करने वाली महती एवं सारूप है वेप्रसिध एवं मेधावी स्तूताओं के अनुकूल बन कर कल्यान कारनी हो हम शोभन दानवाले मरुतों की स्थुतियों द्वारा किस प्रकार सेवा करें किस प्रकार की स्थुति द्वारा उनकी उचित पूजा हो प्रातकार जागने वाले देव हमारी हिंसा न करें एवं हमारे शत्रों को नश्ट करने वाले हो हे देवों, ये जमान लोग संतान एवं पशु पाने के लिए शीक्र तुम्हारी सेवा करते हैं। निर्यती इस स्यगी में उत्तम अंद्वारा मेरा शरीर पुष्ट बनावे एवं मेरा बुढ़ापा दूर करें। हे दीप्तिशाली वसूं हम तुम्हारी गाय रूपी स्तुती से शक्तिकारक दूध रूपी अन प्राप्त करें। वैशोभन दान वाली देवी हमें सुक्त महुँचाती हुई शिक्र हमारे सामने आवे। गायों के सम्हूं का निर्मान करने वाली इड़ा एवं उर्वशी सब नदियों के साथ मिलकर हम पर अनुग्रह करें। परम दीप्तिशाली उर्वशी शब्द करती हुई हमारे यग्गी की प्रशनसा करती है। एवं यजमानों को अपनी प्रकाश से ढखती हैं। उर्जव्य राजा को पुष्ट करने वाले देवगण हमारी बार-बार रक्षा कने। सुक्त 42, देवता विश्वदेव, अत्यंत सुख कारक, स्तुतिवचन, हव्विदान आधी, कर्मों के साथ वरुन, मित्र, भग, एवं अधिती के पास पहुँचे। अंतरिक्ष में स्थित प्राण आधी पांच वायूं के साधक, अबाद गती वाले प्राण दाता एवं सुख के आधार वायूं हमारी स्तुतियां सुने। जिस प्रकार माता अपने पुत्र को हिर्दय से लगा लेती है, उसी प्रकार मेरे हिर्दयकारी एवं उत्तम सुखताता स्तुत्र को अधिती स्विकार करें। जो स्तुति वचन प्रिय देव हितकारी एवं आनंद दाता हैं, उन्हें हम मित्र और वरुन को देते हैं। हे रित्विजों, तुम क्रांत दर्शियों में श्रेष्ट एवं सामने वर्तमान अगनी को प्रसंद करो। हम इन्हें मधुर सोम एवं घृत द्वारा प्रसंद करें। वे हमें हितकारक उत्तम एवं प्रसंदकारक सोना दें। हे इंद्र तुम प्रसंद मन से हमें गॉय यूक्त करते हू। हे हरी नामग घोड़ों वाले, तुम हमें मेधावी पुत्र, कल्यान, पर्याप्ट, अन्न एवं यग्य के योग्य देवों की कृपा से मिलाते हूँ, तीप्तिशाली भग, सविता, धन के स्वामी, त्वश्टा, वृत्र, हन्ता, इंद्र, धनों को जीतने वाले, रिभुक के टुम सहिद इंद्र के कर्मों को कहते हैं, इंद्र युद से नहीं भागते, वेज़े ही होते हैं एवं ज़रा रहित हैं, थे धन्स्वामी इंद्र, तुम्हारी शक्ति ना पुराने लोग जान सके हैं और ना उनके परवर्थी, कोई नया विक्ति भी तुम्हें नहीं जान सकता हैं यह कि अंतरात्मां तुम सब्से पहले रतन धारण करने वाले इवं धन देने वाले बहत्वति की स्तुति करोrit remember यह मान के लिए आतिशय सुक दाता है इवं पोकारने वाले यह मान धन लेकर आते हैं यह था तम्हारी सुरक्षा पाकर लोग G parle धन संपन एवं शोभन पुत्रों वाले बनते हैं। तुम्हारा अनुग्रह पाने वालों में जो संपतिशाली लोग, आशुर, गाय या कपड़े का दान करते हैं, उनके पास धन हो। हे ब्रहस्पती, तुम ऐसे लोगों का धन नश्ट कर दो, जो अपना धन हम स्तुधी करताओं को न देकर उसका स्वयम उभ्भोग करते हैं, जो व्रतों का पालन नहीं करते एवं मंत्रों से त्वेश रखते हैं, वे लोग इस संसार में बढ़ रहे हैं, तुम उने सूरे से अलग करो, हे मरुतों, जो यजबान देव्यग्य में राक्षसों को बुलाता है, जो तुम्हारे कर्म की स्तुती करने वालों की निंदा करता है, और जो सांसारिक भोगों के लिए कले शुठाता है, उसे तुम बिना पहियों वाले रत द्वारा अंधकार में डाल दो, हे आत्मा तुम उन्हीं रुद्रदेव की स्तुती करो, जो शोभन धनुषवाले एवं सभी और शद्धियों के स्वामी है, महान आत्म कल्यान के लिए उन्हीं शक्तिशाली रुद्र का यग्य एवं सेवा करो, दान शील मन बाले एवं हाथ से कुशलता पूर्वक, शोभन क वर्षा करने वाले इंद्र की पत्निया सरिताएं, विभुद्वारा निर्मित सरसुती नदी वपरम दीपती शालीनी राका कामनाये पूर्ण करने वाली एवं दिप्त हैं, वे हमें धन्दे, महान एवं उत्तम शरण देने वाले इंद्र के प्रतिम में बुद्धि मता प निर्मान करने वाले हैं हे स्तोताओं तुमारी सुन्दर सुती गर्जन करने वाले वर्षा संबंदी शप्त से युक्त एवं जल स्वामी बादल के पास पहुँचे वे जल एवं बिजली को धारन करने वाले हैं तथा आकाश में प्रकाशित करते हुए चलते हैं हमारा ये स्तोत्र रुद्र के पुत्र मरुतों की शक्ती के सम्मुक भली प्रकार उपस्तित हो वे तरुन हैं हे मन अभिलाशा मुझे धन के लिए आकर्शित करती है बुंदकियों वाले घोणों पर यग्ये के प्रती आने वाले मरुतों की स्तोती करो धन की कामना से किया गया ये स्तोत्र, प्रित्वी, अंतरेक्ष, बनस्पत्यों एवं और शद्यों को प्राप्थ हो हमारे प्रती समस्त देव, शोभन, आवाहन वाले बने माता धर्ती हमें तुर्भुत्थी में ना डाले हे देवों हम तुम्हारे द्वारा दिये गए महान सुक का निर्बात भोग करें हम अश्वनी कुमारों की परम नवीन एवं सुक देने वाली रक्षा का अनुभव करें हे मर रहित अश्वनी कुमारों तुम हमें धन, वीर पुत्र एवं सौभागे दो. सुक्त, तरतालिस, देवता, विश्वदेव, मीठे जल्चे भरी हुई नदियां हिंचाना करती हुई, तेज चाल से हमारे समीपा में. विशेश रूप से प्रसन्य करने वाले स्थोता, विशाल संपत्ती पाने के उद्देश से सुख साधिका साथ नदियों का आवाहन करें. हम शोभन स्थूतियों एवं हफे दोरा हिंसा रहे धर्ती आकाश को अन्यलाब की निमित प्रसन्य करना चाहते हैं. माता पिता के समान, मधुर वचन्युक्त एवं सुन्दर हाथों वाले धर्ती आकाश समस्त्य संग्रामों में हमारी रक्षा करें. हे अधर्व्यू जनू, तुम मधुर आज एवं हव तयार करके उत्तम सोम्रस सबसे पहले वायुदेव को प्रदान करो. हे वायुदेव, तुम भी होता की तरह इस सोम को सबसे पहले पियो। हे देव, ये सोम, हम तुमारी प्रसंता के लिए दे रहे हैं। रित्वजों की शीक्रता करने वाली दस उंगलियां एवं सोम्रस में चोड़ने वाले हाथ पत्थरों को पकड़ते हैं। शोबन उंगलियों वाला रित्विज प्रसन्न होता है, तथा उच्च परवत पर उत्पन सोम्रता का मधुर रस्ट पकता है। सोम्रता से शोईत रस निकलता है। हे सेवा करने वाले इंद्र तुम्हारे कार्यों शक्ति एवं महानमद के कारण तुम्हारे लिए सुम्रस निचोड़ा गया है। हे इंद्र हमारे द्वारा पोकारे जाने पर तुम सुन्दर जुए में जुते हुए दोनों घोड़ों को रत में जोड़कर वहरत हमारे सामने लाओ हे अगनी तुम प्रसंता पूर्वक हमारे साथ देवों को प्राप्त होने वाले मार्गों द्वारा महान सर्वत गमनशील हव्यों के साथ यग्य को जानने वाले हव्य प्राप्त करने वाली एवं विशाल, गुना, देवी को सोम्र स्पीकर प्रसन्य होने के लिए हव्य वहन करो. मेधावी रित्विजों ने यग्य की कामना से हव्य पात्र अगनी के उपर रख दिया है. वह ऐसा जान पड़ता है कि पिता की गोद में पुद्र हो, अथवा मूटा पशू आग में तपाया जा रहा हो. हमारी यह पूजनी विशार एवं सुख देने वाली स्थूती, इस यग्य में बुलाने है तू, अश्वनी कुमारों के पास उसी प्रकार जाए, जिस प्रकार दूच जाता है. हे सुख देने वाले अश्वनी कुमारों, तुम लोग एक रत पर बैठ कर समर्पित, सोम के सामने इस प्रकार आओ, जिस प्रकार धुरी के पास कील जाती है. मैं शक्तिशाली एवं शिक्र गमन करने वाले पुशा एवं वायू की स्तुति करता हूं. ये मानव बुद्धियों को धन एवं अन्ने के लिए प्रेरित करने वाले एवं धन दाता है. हे जादवेद अगनी हमारे द्वारा आहुत होकर तुम विविद नाम एवं रूप धारन करने वाले मरुतों को ये कि मिलाते हूं. हे मरुतों, तुम सब अपनी रक्षा साधनों सहित ये जमान की यग्य वानी एवं शोभन स्तुतियों के द्वारा समीप उपस्तित रहो. यग्य की पात्र देवी सरसुती धियू लोग अथ्वा विशाल अंतरिक्र से यग्य में आवे. उदक वर्षा करने वाली वह प्रसंदा पूर्वक हमारे स्तुति को सुने और उसका अर्थ जाने. शक्ति शाली नीली पीट वाले एवं महान ब्रस्वति को ये गिर्शाला में बैठाओ. वे बीच में बैठ कर पूरे घर में प्रकाश बिखेरते हैं. सुनेहरे रंग वाले एवं तेजस्वी हैं तथा हमारे द्वारा पूजित हैं. सब के धारन करता परम दीप्टिशाली, अभिलाशाएं पूर्ण करने वाले, समस्त, रक्षक साधनों सहित बुलाए गए लप्टों तथा औशधियों को धारन करने वाले, अबाद कती, तीन प्रकार की जुआलाओं को धारन करने वाले, वर्षा करने वाले एवं अन्यधारक अगनी हमारे एक्के में आवे. ये जमान के होता हव्वे बात्र उठाने वाले, रित्विज, मादा रूपी धर्ती के विशाल एवन उज्वल बेदी रूपी स्थान पर बैठते हैं. सांसारिक लोग पैदा हुए बालक की शरीत प्रिद्धी के निमित जिस प्रकार उसकी मालेश करते हैं, उसी प्रकार उत्वन अगनी का पोशन स्थुत्यों से किया जाता है. हे महानगनी ये के कर्म करते हुए बुढ़ापे को प्राप्त स्थ्री पुरुष तुम्हें अधिक मात्रा में अनभेंट करते हैं. सभी देव हमारे लिए शोभन आवाहन वाले हैं. धर्ती माता हमें दुर्बुध्धी में ना डाने. हे देवगन हम असीम सुख प्राप्त करें. हम अश्वनी कुमारों की परम नभीन सुख देने वाली रक्षा का अनुभव करें. हे मरन रहित अश्वनी कुमारों तुम्हमें धन, वीर पुत्र एवं समस्त स्वभागे दो. सुख्त 44, देवता विश्वदेव हे अंतरात्मा, पुराने यज्मान, हमारे पूर्वज, समस्त प्राणी एवं आधुनिक लोग, जिस प्रकार देवों मिश्रेष्ट, कुषपर विराजने वाले सर्वग्य, हमारे सामने उपस्तित, शक्तिशाली, शीग्रगामी एवं सबको हराने वाले इंद्र की स्थुद्धी करके सफल मनुरत हुए थे, उसी प्रकार तुम भी बनो. ही स्वर्ग में दीप्तिशाली इंद्र, गतिहीन में के भीतर के शोभन जल को तुम सभी प्राणियों के हित के लिए समस्त दिशाओं में पहुँचाओ. ही शोभन कर्म करने वाले इंद्र, तुम प्राणियों के रक्षप हो, उनकी हिंसा मत करो. तुम आसुरी मायाओं से परे हो इसलिए सत्य लोक में तुम्हारा नाम है अगनी सत्य फालतायक एवं सबको धारन करने वाले हव्वे को सदा स्विकार करते हैं अगनी बादाहीन गति वाले हो निश्पादल एवं शक्ति दाता हैं वे कुशों पर बैठने वाले वर्शाकारी और शद्धियों में स्थित शिशु युवा एवं जरा रहे थें यग्य में जाने की इच्छुक निम्न गतिशील यजमानों द्वारा प्राप्त करने योग्य यग्य बढ़ाने वाली शोबन गमंशील सब पर शासन करने वाली किर्णों द्वारा सुर्य निचले स्थान में भरे जल को जुराता है हे शोबन सुत्यों वाले अगनी लकड़ी के बने पात्र में रखे एवं निचोड़े हुए सोम्रस को पी कर एवं मनोहर सुत्यों को जान कर जब तुम प्रसन होते हो तब तुम रित्विजों से विशेश शोभा पाते हो तुम ये कि में सबको जीवन देने वाली एवं सबका रक्षन करने वाली जो आलाओं को बढ़ाओ ये समस्तर देवों का समुह जैसा दिखाई देता है वैसा ही वर्णन किया जाता है अभिलाशा पूर्ण करने वाली उस दीप्ती से वेजल अपना रूप स्थिल करते हैं वे महान एवं बहुत देने वाला धन महान वेग वीरता युक्त पुद्र एवं समाप्तना होने वाला बल दे सरवग्य असुरों के साथ युद्ध के इच्चुप आगे चलने वाले अपनी पतनी उशा के साथ आगे बढ़ने के अभिलाशी एवं धन के स्वामी इंद्र हमारे लिए दीप्ती शाली एवं समस्त रक्षा साधनों वाला घर और संपूर्ण सुखते हे अधिशे पृत रिश्यों द्वार सुत एवं गमन सुर्ध जिन स्टूटियों में तुमारे प्रती शद्दा भाव है तुम्हें प्रस्द्य करने वाले करमों से युक्त उन्स्तूटियों द्वारा ये ज़्मान तुम्हारी सेवा करते हैं वे जिस बात की काम नहीं करते हैं, उसे वास्तवी ग्रूप से जान लेते हैं, अपनी इच्छा से तुम्हारी सेवा करने वाले पर्याप्ट फल पाते हैं। हम क्षत्र, मनस, अवद, यजत, सांध्री एवं अवतार नामक रशी विद्वानों की भी पूझे एवं सबके काम पूरक सुरे से ज्ञानियों दोरा भोगने योग्य अन्न की पूर्थी कराते हैं विश्ववार, यजत एवं माई नामक रश्यों का सोम्रस संबंधी नशा बाद के समान तेश एवं अधिती के समान विश्रित है वे सोम्रस पीने के लिए एक दूसरे से याचना करते हैं एवं अन्त में व्रशेश प्रकार का मद प्राक्त करते हैं सदाप्र, यजत, बाहुवरित, शुत्वित इवं तर्य नामक रशी तुम्हारे हितैशी बनकर तुम्हारे शत्रूं का नाश करें ये रशी दोनों लोगों की कामनाओं को प्राक्त करके तीप्ती संपर्न बनते हैं ये वेविद्र स्तोत्रूं द्वारा विश्वि देवों की उपासना करते हैं मुझ अवच्सार नामक येजवान की यग्य में सुन्तभर नामक रशी फलों का पालन करते हैं वे सभी यग्य कर्मों को उन्नत फल की और प्रिरित करते हैं गाएं दूद देती हैं मध और दूद बांटा जाता है निद्रा से जाक कर अवतार इस प्रकार बोलते हुए अध्यन करते हैं जो देव ये गिशाला में सदा जागरत रहते हैं रचाएं उनकी कामना करती हैं स्तोत्र जागने वाले देव को ही प्राप्त होते हैं जागने वाले देव से सोम ने कहा मैं तुम्हारा हूँ मैं तुम्हारे नियत स्थान में तुम्हारे साथ रहूँ अगनी देव ये किशाला में सदा जागने वाले हैं रेचाएं उनकी कामना करती हैं सदा जागने वाले अगनी देव को ही स्तोत्र प्राप्थ होते हैं जागने वाले अगनी देव से सुम्रस कहे मैं तुम्हारा हूँ हे अगनी मैं तुम्हारे निश्चत स्थान में तुम्हारे साथ रहूँ। सुक्त 45 देवता विश्वदेव इंद्र ने अंगेरा गोत्री रिश्यों की स्तुती सुनकर वज़फें का इससे आने वाली उशा की किरने सभी जगा फैल गए। अंदकार के समू को समाप्त करके सुर्य प्रकाशित होते हैं एवं मानवों के द्वार खोल देते हैं। सुर्य पदार्थों की भिन रूप के समान ही परिवर्तित रूप धारन करते रहते हैं। किर्णों की माता उशा सुर्युदे की बात जानती हुई आकाश से उतरती हैं, किनारों को तोड़ने वाली नदियां जल से भर कर बहती हैं, स्वर्ग घर में कड़े हुई लकड़ी के खंबे के समान स्थिर हो जाता है, महान स्थुदियों का निर्मान करने वाले ताचिन रिशियों के समान हम स्थुदि करते हैं, जो पादलों से जल बरसाता है, आकाश अपना कार्य पूर्ण करता है, इसलिए पानी बरसता है, ये कि कर्म करने वाले अंगिरागोतरी रिशी बहुत अधिक ठक जाते हैं, हे इंद्र एवन अगनी हम लोग अपनी रक्षा के लिए तुम दोनों को देवों द्वारा स्विकार करने योगि उत्तम स्थूटियों से बुलाते हैं शोबन यक्य करने वाले ज्यानिजन मरूतों के समान यक्य सेवा करते हुए तुम दोनों को प्रसने करने का प्रित्न करते हैं हे देवों यक्य के दिन तुम विश्य शुरूप से हमारे समी पाओ इस दिन हम शुब कर्मों वाले बनते हैं शत्रूं को पराजित करते हैं, छिपे हुए शत्रूं को समाप्त करते हैं, एवं येजवानों के सामने जाते हैं। हे मित्रों, आओ, हम लोग मिलकर स्थुति करें। इन स्थुतियों से चुराई गए गायों के भवन का द्वार खुलता है। इन्हीं से मनुने विशिशिप्र नामक असुर को जीता था। एवं इन्हीं की साहता से वनिक तुल्य कक्षिवान ने वन्मी जाकर जल पिया था। इंद्र की पूजा की थी। सर्मा ने यग्य में आकर गायों को प्राप्त कराया। इवं अंगेरा गोत्री रिश्यों के स्तोत सफल हुए। इस पूजनिया उशा का प्रकाश फैलते ही अंगेरा गोत्री रिश्यों ने गायों को प्राप्त किया। गौशाला में दूद दु दीर कमन अपेक्षित करता है। सुर्य तीवरगामी शेन के समान हव्य के समीप आतिशय युवा एवं ज्यानी सुर्य अपनी किर्णों के साथ चलते हुए विशेश शूप से प्रकाशित होते हैं। सुर्य दीप्तिशाली जल पर आरूर होते हैं। सुर्य जब अपने रत में सुंदर पीठ वाले घोड़ों को जोड़ते हैं तब धीर यजमान उन्हें जल पर चलने वाली नाव के सामने ले जाता है। एवं सुर्य के आग्या मानने वाली जल राशी जुख जाती है। हे देवों हम तुम्हारी सब कुछ देने वाली सुति को जल प्राप्ति निमित बोल रहे हैं। नवक्व यग्य करने वाले अत्रिकोतरी रिश्यों ने इन्हीं के सारे दस महां बिताये थे। इन्हीं स्तुतियों के कारण हम देवों दोरा रक्षित हो एवं पापों को लांग सके। सुक्त 46 देवता विश्वदेवादी सब को जानने वाले प्रतिक्षत्र रिशी ने येग्य में अपने आपको इस तरह लगा दिया जैसे घोड़ा गाड़ी में जुद जाता है। हम अधर्वियों एवं होता भी उस उद्धार करने वाले एवं रक्षाकारकारे का बोश्च होते हैं। हम इससे छूटना नहीं चाते ना इससे बार-बार ढोना चाते हैं। मारक को जाने वाले देव आगे चलते हुए सरलता पूर्वक लोगों को ले चले। हे इंद्र, अगनी, वरुन, एवं मित्र देव, हमें बल्दो। मरुद्गन, एवं विष्णु भी, हमें बल्दो। तोनों अश्वनी कुमाल, रुद्र, समस्तर देवु की पत्निया, पूशा, भग, एवं सरस्वती हमारी स्थूती को स्विकार करें। हम रक्षा के निमित, इंद्र, अगनी, मित्र, वरुन, अधिती, धर्ती, आकाश, मरुद्गन, पर्वत, जल, विष्णु, पूशा, भ्रस्वती, एवं भग को बलाते हैं। विष्णु अथ्वा, अहिंसर वायू, अथ्वा, धन देने वाले सोम, हमें सुखते। रिभुगन, अश्वनी कुमार, तुश्टा, एवं विभु, हमें धन देने के लिए प्रसन्न हूँ। स्वर्गलोक में रहने वाले तथा पूजा के योग्य मरुद्गन बिछे हुई कुशों पर बैठने के लिए हमारे पास आवे। ब्रहस्पति, पूशा, वरुन, मित्र तथा अर्यमा हमें घर से संबंदित सभी सुखते। शोभन स्तुतियों वाले परवत एवं उत्तमदान वाली नदियां हमारी रक्षा का कारण बने। धनों को बांठने वाले भग अन के साथ हमारे पास आवे। सर्वेत्र, व्यापत अधिती, मेरी स्तुति को सुने। देव-पत्नियां हमारी स्तुति की अभिलाशा करती हुई हमारी रक्षा करे। धेव-बल्वान पुत्र एवं अन्नपाने के लिए हमारी रक्षा करे। हे देवियों आप धर्ती पर रहो अथ्वा आकाश में पर हमें सुख प्रदान करों। देव पत्नियां हमारे हव्य को खाएं। इंद्राणी, अगनाई, दीप्ती युक्द, अश्वनी, रोची एवं वरुणानी देवी हमारा हव्य भक्षन करें। देव पत्नियों के मध्य, रित्मों की देवी हमारा हव्य भक्षन करें। सुख्त, सैंतालिस, देवता, विश्वदेव। सेवा करती हुई, नित्ते रुणी, वस्तुती वाली उश्वा बोलाने पर स्वर्ग से देवों के साथ यग्य शाला में आती है। मारवों को यग्य कारे में लगाती है और धर्ती को इस प्रकार चेतन बनाती है, जैसे कोई माता कन्या को बोध देती है। अपरिमित, व्याप्त एवं प्रकाशन रूप कर्म करती हुई सूर्य किर्णे सूर्य मंडल के साथ एकत्र होकर स्वर्ग, धर्ती एवं आकाश में गतिशील होती है। अभिलाशाएं पूर्ण करने वाले, देवों को प्रमदुत करने वाले, दीप्ती शाली वो शोभन गतियुक्त रत ने अंतरिक्ष की पूर्व दिशा में प्रवेश किया था। इसके बाद स्वर्ग के पीच में छिपे हुए विविध रंगों वाले, एवं सर्व व्यापक सूर्य, आकाश के पूर्व और पश्शिम भाग में विच्रन करके रक्षा करते रहे। अपने कल्याण की अभिलाशा वाले चार रित्विज, स्तुतियों एवं हविद्वारा सूर्य को धारन करते हैं। दस दिशाएं सूर्य को चलने के लिए प्रेरित करती हैं। सूर्य की तीन प्रकार के किरने उत्तमता पूर्वक, आकाश के अंततक शिक्रता पूर्वक गमन करती हैं। हे रित्विजू, सामने दिखाई देता हुआ यह मंडल आतिशय स्तुतियोग्य है। इसमें शोभन नदियां बहती हैं एवं हमारा पालन करती हैं। अंतिरक्ष के अतिरिक्त, माता-पेता के समान धर्ती और आकाश, स्थित, रात-दिन इसी से उत्पन होते हैं। एवं इसे धारन करते हैं। इसी सूर्य के लिए बुध्यमान यज्वान, यग्यकर्म आरंभ करते हैं। उशारूपी माताएं इसी के लिए तेजस्वी कपड़े बुनती हैं। वर्षाकारी सूर्य के मिलन से प्रसंद, पत्नी रूपी किरने आकाश मार्क से हमारे पास आती हैं। हे मित्र ववरुन, ये स्थोत्र हमारे सुक का कारण हो। हे अगनी ये स्तोत्र हमें सुख दे, हम लंबियायू एवं प्रतिष्ठा का अनुभव करें। दीप्तिशाली, महान एवं सबको सुख देने वाले सूरे को नमस्कार है। सुक्त, अर्टालिस, देवता, विश्वदेव, हम सबके प्रिय, विद्युत संबंधी, तेज की स्तुती कब करेंगे। बल, एवं यश, उसका आधार है, एवं वह, सबका पूजे है। वह, शक्ति, सबोर से परिमित लगने वाले आकाश में वर्षा का विस्तार करती है। वह, प्रग्यावती, एवं आकाश को ढखने वाली है। क्या उशाएं, रित्विजों द्वारा, धारन करने योग की ज्यान का विस्तार करती हैं। वह, एक रूप वाली आवरन शक्ति से सारे संसार को ढख लेती हैं। देवों की अभिलाशा करने वाले लोग, पूर्वर्तिनी एवं भविश्य में आने वाली उशाओं को छोड़कर, सामने उपस्तित, वर्तमान उशाओं से अज्यान को लांगते हैं। पत्थरों द्वारा रात एवं दिन में तैयार किये गए सोम्रस से प्रसन होकर इंद्र मायावी बृत्र को मारने के लिए वज्य को तेज बनाते हैं। इंद्रूपी सुरे की सेंकड़ों किरने दिनों को लाती एवं विदा करती हुई आकाश में घूमती हैं। अपने स्वामी का अभिमत पूरा करने वाले पर्शु के समान हम अगनी की दीप्ति को देखते हैं। इस रूपान सुरे की किरनों का बर्णन हम सुख पाने के निमित करते हैं। अगनी देब हमारे साहयक होकर यकिशाला में आते हैं। एवं ये जमान को अंसे भरा हुआ घर तथा उत्तम धन देते हैं। अगनी रमणिये तेज को धारन करते हुए अंधकार रूपी शत्रुका नाश करते हैं। एवं चारों दिशाओं में ज्वाला रूपी लप्टें फैला कर सुशोबित होते हैं। हम पुरुष के समान आचरन करने वाले अगनी को नहीं जानते। क्योंकि भग रूपी महान सविता हमें उत्तम धन देते हैं। सुक्त उन्चास देवता विश्वदेव। तुम यजमानों के कल्यान के लिए हम आज सविता एवं भग के समीप जाते हैं। यह दोनों यजमानों को धन देते हैं। हए नेता एवं बहुत भोग करने वाले अश्वणी कुमारों, तुम्हारी मितरता की अभिलाशा करते हुए हम प्रती दिन तुम्हारे सामने जाते हैं। हे अंतरात्मा, तुम शत्रूं का नाश करने वाले सूर्य देव को वापस आया जानकर स्तूतियों दोरा प्रिशंचा करो। उन्हें मानवों को उत्तम रत्न एवं धन बांटने वाला जानकर हव एवं स्तूतियां समर्पित करो। पोशन करता सेवा करने यूग्य एवं टुकडेना होने वाले अगनी अपनी जौलाओं दोरा उत्तम लकडी को खाते हैं एवं तेज का विस्तार करते हैं। इंद्र, विश्न, वरुन, मित्र, अगनियादी, दर्शनीय देवगर्ण हमारे तिवसों को कल्यान मैं बनाते हैं। सविता देव का कोई तिरसकार नहीं कर पाता। वे हमें उत्तम धन दे। बहती हुए नदियां उसी धन के लिए गतिशील हूँ। हम यके के होता बनकर इसलिए स्तोत्र बोलते हैं कि हम धनों के स्वामी बने एवं हमारे पास उत्तमन हो। जिन यजमानों ने वसों को गतिशील अनभिंट किया है एवं मित्र, वरुन के ब्रती जिन्होंने स्तुदियां बोली हैं। उन्हें महांतेज प्राप्त हो। हे देवों, तुम उन्हें शेष्ट सुक्त हो। हम धर्ती और आकाश की रक्षापा कर प्रसन हो। सुक्त पचास देवता विश्रदेव। सभी मनुष्य सविता देव से मित्रता की याचना करें। सब लोगों से धन की कामना करें। एवं पुष्टी के लिए धन पावें। हे सविता देव, हम ये जमान धता होता आदी अन्य लोग जो स्तुतियां करते हैं। वे सब तुम्हारी ही हैं। तुम हमारी अभिलाशाएं पूर्ण करो। एवं दोनों प्रकार के लोगों को धनी बनाओ। अतह। इस यक्य के नेता एवं अतिथी के समान, पुझ, देवों की सेवा करो। एवं देव पत्नियों की सेवा करो। सबको विभक्त करने वाले सविता, दूरवर्ती भागों में उपस्थित, बैलियों को हमसे दूर रखें। जिस यक्य ने यग्य को धारन करने वाला एवं यूप से बांधने योग्य पशू यूप के पास जाता है। उस यग्य में यज्मान वीर पत्निया, पुत्र, घर, धर्ती, धन आदि पाता है। हे सविता देव, तुम्हारा ये रत धन से युग्त एवं सबका पालन करने वाला है। ये हमारे लिए सुख प्रदान करे। हम सुख, धन एवं अनपाने के लिए स्थुति करते हैं। हम स्थुतियोग्य सविता की स्थुति करते हैं। आप सभी को कोटी-कोटी साधुवात आपने इन वीडियोस को इतना प्रेम दिया। नमस्कार, मैं आभा शर्मा जावास। येदि आपको मेरा ये प्रत्न सराहनी लगा हूँ, तो मुझे सब्सक्राइब करके प्रोचाहित करे।